हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, बिना समय गवाए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। होमगार्ड जवानों के लिए दोस्तों बड़ी खबर निकल कर आ रही है कि दोस्तों होमगार्ड जवान हजारों की संख्या में करेंगे प्रदर्शन। तो दोस्तों दूसरी बड़ी खबर कि एमपी सरकार का बड़ा फैसला, अब दूसरे विभागों में फ्री सर्विस देंगे होमगार्ड। दोस्तों आपको बता दें कि एमपी के होमगार्ड अब दूसरे विभागों में फ्री अपनी सेवाएँ दे सकेंगे। इस संबंध में एमपी होमगार्ड एक्ट में संशोधन कर दिया गया है और गजट नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है। इस संशोधन के बाद आप होमगार्ड विभाग के अलावा राज्य सरकार के दूसरे विभागों में भी फ्री नौकरी कर सकेंगे। दोस्तों इस व्यवस्था के तहत दोस्तों आपको बता दें कि अन्य विभागों में तैनात करने के लिए अलग से कोई पेमेंट भी नहीं करना पड़ेगा। इससे पहले यदि कोई दूसरा डिपार्टमेंट होमगार्ड के जवानों को सेवाएं लेता है तो उसे होमगार्ड विभाग को एक तय राशि देनी पड़ती है। गृह मंत्री ने दोस्तों इसकी जानकारी दी है। नरोत्तम मिश्रा ने कहा है कि राज्य सरकार के अन्य विभागों में होमगार्ड तैनात करने पर अब विभागों को कोई राशि नहीं देनी होगी। मध्य प्रदेश होमगार्ड अधिनियम के नियम उनतीस में संशोधन कर दिया है। इस संबंध में मध्य प्रदेश के राजपत्र में अधिसूचना का प्रकाशन भी हो गया है। सरकार के अभियानों में मदद मिलेगी। होमगार्ड अधिनियम संशोधन के बाद अब आबकारी और खनिज जैसे विभागों में माफिया के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान में प्रभावी मदद कार्रवाई करने में होमगार्ड की मदद मिलेगी। अपर मुख्य सचिव डॉक्टर राजेश जरोजान राजौरा ने बताया कि पहले किसी भी विभाग में होमगार्ड तैनात करने पर उस विभाग को इन होमगार्डों के वेतन भत्तों का डेढ़ गुना डेढ़ सौ परसेंट भुगतान करना पड़ता था, लेकिन अब अधिनियम में संशोधन के बाद ये बंधन खत्म हो गया। भारत सरकार का पुराना नियम लागू रहेगा। राजेश राजौर ने बताया कि भारत सरकार के विभागों और निगमों में होमगार्ड तैनात करने पर पहले की तरह डेढ़ सौ प्रतिशत भुगतान की शर्त लागू रहेगी। ये छूट सिर्फ मध्य प्रदेश के सरकारी विभागों के लिए है। प्रदेश में वर्तमान में ग्यारह हज़ार होमगार्ड कॉल ऑन तैनात हैं। रांची में पारा शिक्षक और होमगार्ड जवान हजारों की संख्या में करेंगे प्रदर्शन, अधिकारियों से मांगी ज्वाइंट रिपोर्ट। दोस्तों झारखंड के हजारों की संख्या में पारा के शिक्षक और होमगार्ड के जवान रांची में धरना स्थल पर बैठ के जमा होंगे। आपको बता दें कि राज्य के पैंसठ हजार पारा शिक्षक बजट सत्र के दौरान झारखंड विधानसभा का घेराव करेंगे। इस विधानसभा बजट सत्र में कुछ ही दिन बचे हैं और ऐसे में आंदोलन को लेकर फैसला लेना सरकार और प्रशासन के लिए मुश्किलें खड़ी कर सकता है। विधानसभा के समय ट्रैफिक व्यवस्था को लेकर हर एक गतिविधि पर भी नजर रखी जाती है। अब ऐसे में हजारों की संख्या में लोग रांची में धरना प्रदर्शन को लेकर जमा हुए तो कई तरह की समस्याओं से आम जनता से लेकर सभी को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इधर पारा शिक्षक कहते हैं कि आश्वासन तो दे दिया गया है, लेकिन आश्वासन पुराने और हम सभी इन्हें कई सालों से बीच मारे जा रहे हैं। दोस्तों नियमावली के लिए कर रहे आंदोलन, नियमावली तैयार करने के लिए आंदोलन होगा। मोर्चा के राज्य इकाई के सदस्यों ने कहा कि जिस प्रकार हमारे कार्य को शिथिलता दिखा रही है, वैसी स्थिति में यह अत्यावश्यक है कि हम आंदोलनात्मक गतिविधियों में जाएं।
शिक्षा मंत्री जगन महतो से की अपील। पारा शिक्षकों ने एक फरवरी को मुख्यमंत्री आवास घेराव कार्यक्रम को स्थगित किया, लेकिन अब कार्यक्रम तय कर रहे हैं। तो दोस्तों ये रही बड़ी खबर होमगार्ड जवानों से संबंधित। ऐसी खबरों के लिए चैनल से जुड़े, लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करें। आपने अपना कीमती समय दिया, अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.